Income tax return form भरते वक्त कौन सा फॉर्म चुने, कैसे फॉर्म चुने, उसमें क्या भरें क्या नहीं भरें, इन सब चीज़ों में जाने से पहले आपको सबसे पहला काम क्या करना है, वो ये कि कई सारे महत्वपूर्ण दस्तावेज होते हैं जो income tax return भरते वक्त आपको ज़रूरत होती है उसको देखने की। उन सारे दस्तावेज को आपको जुटाने हैं। अब दस्तावेज कौन-कौन से हैं, तो सबसे पहला दस्तावेज है कि आपको पिछले कारोबारी साल का बैंक स्टेटमेंट निकालना है। पिछले कारोबारी साल का बैंक स्टेटमेंट निकालने का मतलब ये हुआ कि जितने भी आपके पास बैंक अकाउंट है उन सारे का स्टेटमेंट निकालिए। उसमें खास तौर से ये ध्यान रखिए कि उसमें बैंक ने आपके जो पैसे सेविंग अकाउंट में भी जमा हुए तो कितने इंटरेस्ट वहाँ पर दिया गया, इस पर आपको खास ध्यान देना होगा। दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण दस्तावेज होता है वह है फॉर्म 16 या फिर कहें फॉर्म 16A। इससे आपको बहुत कुछ पता चल जाएगा, टीडीएस कितना कटा है, कैसे क्या है, उसका हिसाब किताब का ब्यौरा आपको मिल जाएगा। तो फॉर्म 16 आपके पास होना बेहद ज़रूरी है। तीसरा जो दस्तावेज है वो है शेयर ब्रोकर के स्टेटमेंट, यानी अगर आप शेयर बाजार में लेन देन करते हैं तो शेयर ब्रोकर का स्टेटमेंट होना ज़रूरी है। उसमें इसका ध्यान रखना है कि कैपिटल गेन्स कितना हुआ, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स क्या हुआ, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन क्या हुआ, इसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इसलिए शेयर ब्रोकर का स्टेटमेंट होना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। इसके अलावा जो दूसरा डॉक्यूमेंट है वह है प्रॉपर्टी की खरीद बिक्री का ब्यौरा आपको रखना होगा। जो भी आपने प्रॉपर्टी खरीदी है या बेची है उसमें कितने में बेचा, कितने में खरीदा था, कितने साल तक अपने पास रखा था, उसमें कितने का प्रॉफिट हुआ, ये सारी बातें आपके पास होनी चाहिए क्योंकि ITR भरते वक्त इसकी ज़रूरत पड़ती है। एक और बात, वह है किराए का ब्यौरा होना चाहिए, यानी पूरे कारोबारी साल में आपने कितने किराए लिए, किराए से कितनी आमदनी हुई, किराया दिया भी है तो इसका भी ब्यौरा अपने पास रखिएगा। साथ ही साथ आपको डिविडेंड की डिटेल्स रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि डिविडेंड पे टैक्स लगता है, डिविडेंड कितना कितना आपको मिला है, इसके लिए डिविडेंड की डिटेल्स का होना बेहद ज़रूरी होता है ITR भरते वक्त। साथ ही साथ अगर आपको बिजनेस से कोई आमदनी हुई है, मान लीजिए छोटा मोटा कोई कारोबार आपका है, नौकरी पेशा होने के बावजूद कारोबार है या फिर वैसे कारोबार है, तो उससे जो आपको आमदनी हो रही है, चाहे नुकसान ही क्यों ना हो रहा हो, उसका भी आपको ब्यौरा रखना होगा, यानी प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट आपको रखना होगा ITR फॉर्म भरने से पहले। तो ये सारे डॉक्यूमेंट हैं जिसको आपको ITR फॉर्म भरने से पहले अपने पास रखना होगा। जब ये सारे डॉक्यूमेंट आपके पास आ जाएं तब फिर आप इनकम टैक्स वेबसाइट को लॉगिन करिए, तब आप ITR फॉर्म भरने की तरफ आगे बढ़िए। आगे क्या करना है वो भी बताएंगे अगले वीडियो में।